आज तब ठीक ही नहीं लग रही है खासी ने बिल्कुल परेशान कर दिया मेरे गला आवाज में भी शायद आपको लग रहा होगा गला पुरा घराब हो रहा है खासी अचानक से पता नहीं क्यों कल जैसी सोके उठी खासी स्टार्ट होगी अब बढ़ती जा रही है अब एक कोबर तो फुल लेवल पर हानी है फिर उसके बाद ही डाउन होगी कितनी भी दवाई ले लो चाहे दवाईया स्टार्ट की है बस यह हो रहा है किस किस चीज की दवाई लूम है एक तो खासी ने परेशान किया और एक लोगों की बाते भी परेशान कर देती है एक बात बता हो क्या कोई अगर मोटा होता है तो क्या उसको मजब खुश होने का हक नहीं होता क्या अगर कुछ करना चाहता है तो कर नहीं सकता मेरी कजन सिस्टर मुझे बोलती जा मैंने उसको बताया मैं व्लोगिंग स्टार्ट कर रही हूं और वो तो जबकि मुझे बच्पन से ही जा यह यह कहा कितनी और वह बोलते हैं क्यूं कर रही है क्या करेगी इतनी मोटी है तुझे कोन पसंद करेगा कौन देखेगा तुझे सब मजाक उडाएंगे सब यह करेंगे सच में मतब अगर आप मोटे हो, याग झाना हैं, क्योंकि आप मोटे हो यह presented आपके खुशी कोई माइने नहीं रखती, आप क्या करना चाहते हो, कोई माइने नहीं रखता, बस क्योंकि आपका फीगर मोटी है, आप, तो आपको बस खुद को कवर करके कोने में बैठ जाना चाहिए, सिर्फ यह है, मतब सच में यह मेंटलिटी ए लोगों की, परता नहीं क्यों एक तो वैसे ही तव्यत खराब है खुद परेशान हूं और फिर यह ऐसी बाते और जाद़ परेशान कर देती हैं फैता नहीं लोगों की सोच कब बदलेगी इस उसको बताया कि मैं ब्लोकिंग स्टार्ट कर रही हूं और फिर यह सब सुनके तो मतभी हो गया सच में जानती हूं ऐसा खुछ नहीं है मैं भी औरों के व्लोग देखती हूं तब यह इंस्पायर हुई मैंने स्टार्ट किया व्लोगिंग और फिर यह सब बैस सेटदर दी है लेकिन मैं इन सब को नहीं लेने वाली सीरियसली मैं जैसी हूं वैसे बहुत अच्छी हूं मेरे घर सब मुझे जानते हैं By Nature तो सब को पायता है मैं कैसी हूं यूदि मुझे किसी की बातों weak ऐन फाल्ट Three बातों में तुन है और फाल। बाते सुन् Film इन हैं जिसको जो कहना है कहे जो जो सोच नहैं सोचेत कोई वरक नहीं पड़ ता मैंने स्टार्ट की है व्लोगिंग और में रखूंगी जारी अब जिसको अच्छा लगे ठीक है नहीं अच्छा लगे तो भी ठीक है और यह सबसे अच्छा यह है कि फुली आटमेटिक में कि अब चलो तव्यत खराब है बाकी सारा काम हो गया है लेकिन कपड़े दोना हो जाता है कि उसमें तो सारी आप भीगते ही हो तो उसमें कोई जंजटनी है डाला है तो मशीन दो दो के सुखा के दे देगी मैं तो उठा काने वाले हैं सारा काम है अभी देखते हैं दीन में ठीक लगते है थोड़ा जैसे जैसे श्रावन होती रहती है यो थी तक हो रहा है आप देखते क्या होता है कोई सौचे का ही तो है खासी के साथ बोड़ी पेन है गले में दर्द है लेकिन बोड़ी पेन है तो बोड़ी पेन होने के बाद किया है कि आप खड़े होते हुए भी आपको बोड़ी पेन की वज़े से आपको प्रॉब्लम होती है इसलिए मुझे बोड़ी पेन है अभी काम दीरे-दीरे कर है अभी रिलेक्स करूंगी एक देड़ गंटे बाद बच्चे आ जाएंगे फिर लंच पर तो ही सब का ही काम रहते हैं तो इसलिए अभी मौका मिला मैंने सोचा अपनी कल वाली व्लोग एडिट करूंगे बैठके और तब तक बच्चे आए जाएंगे फिर लंच बनाना है फिर थोड़ा एक हंटे रेस्ट करके फिर से शामका बनाना है तो अगर रेस्ट नहीं किया तो अब यह डॉन हो जाएगी फिर में व्लोगिंग नी कर पांगी अब यह चैलेंज के रूप में ले लिया है मैंने करना ही करना है यह चैलेंज एक्सेप्ट कर लिया मैंने तो स्कूल से आगे हैं और लंच कर रहे हैं और लंच में मैंने बनाया है आलू का राइता सुबह मैंने आलू पराथा बनाया था तो तभी मैंने तीन चार आलू बचा लिया उसका बना दिया है राइता और अभी सब्जी वाले की आवाज आ रही है सब्जी वाला आ गया अब तो इसलिए चलो खालो मैं सब्जी ले लेती हूं चीशन तो जाना ही है ठंड हो चाना हो जाना है नहीं जाना है कौन डिसाइड करेगा मममा डिसाइड करेगी और यहां चल रही है इसलिए हम देखते हैं जब भी शार्क की या स्नेक की कोई भी मूवी आती ना तो हम नहीं छोड़ते अन्रा को बताया था शाइड ना कि हां कि सहर जोग्राफ्ची में चानल म्हीं आत तो हम यह इंग्लिश मोवी से जो यह वाली रहते हैं ना खासकर स्नेक स्वाली शार्क वाली तो ये सब हम देखते ही देखने और एक ओडाइनोजोर्स वाली तो सब्जी वाला आ गया था और मैंने सब्जी भी ले लिये कोई सब्जी निती टेमेटो भी नहीं था गर पे एक भी टेमेटो भी हो टेमेटो प्याज रख तो यह होता है कि चलो बही कुछ भी है बना लिया उसमें तो यह बेसिक चीजे तो जाएंगी जाएंगी, तो तड़के की बेसिक चीजे इना हो तो अभी दिक्कत रहती है, तो सब्सक्राइब ली नहीं, तो ये पल्वी बहुत प्रेशान हो जाती है और उसको प्रोब्लम हो जाती है कि ममा आप रोज रोज ही आलू बना रहे हो और यह इनकी चल रही है मस्ती खा पीके अभी इनकी स्टार्ट होगी है मस्ती है अब एक घंटा एक खेलेंगे वैसे भी ठंड है बिस्तर छोड़ के तो कहां जाने नहीं तो घर में खूब भागत अभी खेलेंगे फिर खेल खेल में लड़ाई हो जाएगी फिर थोड़ी देर में टीशन टाइम हो जाएगा यहीं डेली का चलने वाला ही है चलता ही रहता है तो अभी हम नेगे टीशन की चुटी करके है क्योंकि बारिश और यह बहुत तेज बारिश और यहां पहले अभी हो जाएगा तो अभी हो जाएगा तो अभी हो गया फरक और अब इसको भी हो गया फिर कुछ का भी नंबर आ ही जाएगा वाश उम्शु बोला बिटा यह तो घर में एक बार होके ओती है हमेश गाइग मापको टाइम दिखा जेता हूं हमारे टीशन को टाइम था फाइव थर्टी और भी टाइम से बज़ गया तो पल्भी कैसे लगा रहा है चुत्ती मार के सबसे पहले जाती है यह 10 निट पहले जाती है क्योंकि इसको पता है लेकिन आज तो होगी छुट्टी यहां भी इतनी ठड़ में बहार जाके क्या करते हैं मैं तो पहले ही बीमार पढ़ी हूं बच्चे भी बीमार हो गया है साट होगया पल्वी का भी इतनी ठंडी का मौसम चाय पीने का बहुत मल कर रहे है कोई चाय पिला दे पॉकॉड़े खिला दे मज़ा जाएगा तब तो बारिश का मज़ा है ना कोई अम्योंक्शेक बना दे गर्म-गर्मशा और मैं की खिला दे मज़ी आ जाएगा मिलक्शेक गरम हाँ होट अच्छा सब्सक्राइब तो वह हैबिट नहीं है ना सुने की तुम्हें सोचे क्या है क्या बोला इसलिए हॉट चॉकलेट शेक हां तो अभी मैंने बोले ना कि मेरी चाहरी समोसा निया सोरी पकोड़ा खाने की चाहरी थी चाहे पकोड़े मिल जाए लेकिन शायद इनको पता ही लग ग तो यह तो हो गया जैसे इच्छा पूरी हो गी है वह हो ही डायलोग में टो रहे है मांगा और मिल गया तो चलो खाओ आजो पीटे आजाओ खाओ चलो अब तक आपका बीच वाला आलो मत खाना हमेशा ही तरह साइडों का खा लो इसकी नहीं क्वालिटी है पलवी के नहीं सुपर पावर है बताओं क्या वो ना सिर्फ ना अलो मतल समुझे के साइड साइड का उपर उपर का यह पाट खाती है यह और यह अला पाट खाती है और अंदर का अलो हमारे लिए खोड़ देती है तो अभी डिनर बन रहे है और बच्चे स्टड़ी कर रहे है तो अभी डिनर बन रहे है और बच्चे स्टड़ी कर रहे है तो अब बारिश चल रहे है ना इसलिए रजाई में बैठ के स्टड़ी कर रहे है सब के होते हैं सब करते हैं अची है करो करो स्टाडी करो मैं डीनर लेकर आते हूं जल्दी सबना के कर लो और ना परेशान करो किसी को भी मैं देती हूं यह लो पकड़ो पैन पकड़ो चलो चलो काम करो कर लो पल्वी आपका कितना रहते है अपका कितना रहते हैं मेरा सब्सक्राइब कर लोग जब तक डीनर बनेगा तो हो जाएगा अपका काम तो आज लोग कित गाकी नहीं आया कल इतना सिखाया और कोई लोग कित नहीं क्यों नहीं गाया क्यों नहीं गाया किसे ने मजब मैं आपने चैप्टर की कोई एक्टिविटी नहीं रहते हैं मैं को याद रहा हां लोग गित वाले आपको एक ट्रीटीजी थी वो किते मैं नहीं रिटर्न में तो फिर मैं दुबार से कोईश्मन कराने लगे रहे बचेगे हम बचेगे लेकिन आपको तो मैंने लर्ण करा के बेजा था ना आप भी ऐसे बोल रख बचेगे औरों की तरही वो तो लड़नी करके आए होंगे आप तो करके गहे थे ना है लेकिन फिर भी होता है ना मैंने नेया चेप्र की कोईशन अंसर करा दी है मतलब अच्छा चलो स्टरी में बीजी होगे लोग की गित पीछे आटिया ऐसे दीरे दीरे तो लोग की गित कम हो रहे है हां और क्या हमें आते ही नहीं है हमारी मम्यों को इतने गीत आते है और हमें कुछ नहीं आता है हमें बस बक बक करना आता है और कुछ नहीं आता है और मुझे एक गीत आता है इसमें तेरा गाटा मेरा कुछ नहीं जाता है नहीं, गीत सिखने चाहिए, सिखेंगे, ममा की मदर भी लाइक, इसमें तेरा घाटा, मेरा कुछ नहीं जाता, दाइला काफी जाती है, हमारे बच्चों की शादिया होगी न जब, और फिर इनके टाइम तक तो अमारी सास, वो सब इनकी नानिया, वो सब गा लेंगे, लेकिन जब हम बुड़े होएंगे, इनके बच्चों की शादिया होगी, तो तब कौन गीत गाएगा, फिर हम, गलियों की अर्टिया, ओ भी तो जा चुके होगी न तब तक, तब क्या रहेंगी, ने, फिर तो लाओ सीडी लेके आओ, रिकोर्ड बजाओ, चलो जी, गाओ गीत, ग जलाएगे, आपने लगा लो, सा में पार्टी सॉंग, पार्टी सॉंग, एक बचार होता हि, ट्रेंड तो दाद के वाले नान के वालों की बुराईय करते हैं यह पंजाब का ट्रेडिशन है हमारे नहीं है तो बता रहे थे हाँ पर यह इधर का होगा ना हमारे दुनिया ना अब हम जो इस शादी में जाएंगे एक नेक्स्ट शादी उसमें बता देंगे कि ऐसे कुछ होता है के एक गीत आता है वो है चलो ममा को तुनिया आते बेटी को तो आते है इसको नहीं आता कुछ यह जूट बोल रही है भजन आता है जीद नहीं होता है मैं पूरा निकाओंगे जारे कुछ जारा ही लंबा बड़ेगा चलो जी फिर आज के वलोग का यहीं एंड करते हैं खाना पीना इनकी स्टडी सब हो गया है तो अभी सोएंगे और मैंने भी दवाई लेनी है दवाई लेकर सो जाती हूं बस तब्र बहुत करा वे कला आपको भी लग उँगा है आवाज से वीडिय बार बार मुझे पोज़ करनी पड़ हो बहुत बहुत खासी ईह आव जी आपश पूरा जाएगी अच्छётся जलो जी मिलतें नेक्स व्लोग में बाई